हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी का MechanicalatEase YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे Mangalore Refinery and Petrochemicals Limited enterprise के बारे में। ये Bharat सरकार का एक उद्यम है और ONGC limited की एक सब्सिडरी है। यहाँ पर कुछ वैकेंसी आउट हुई हैं Assistant Engineers और असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव के लिए। तो चलिए देख लेते हैं क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने रखा है और कौन-कौन सी ब्रांच के छात्र यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है फॉर्म फिल करने के दौरान तो ये Email ID है, इस मेल पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ठीक है। Last date for submitting online applications 28 मई 2022 शाम को 6 बजे तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। Mangalore Refinery and Petrochemicals Limited schedule mini Ratna category के अंतर्गत आती है और सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइज है, subsidiary of ONGC Limited. India's top energy company has opening for bright, energetic and aspirant youths. MRPL invites online application from the following discipline to be recruited as assistant engineer or assistant executives in E2 grade of management cadre through graduate aptitude test in engineering। यानी कि गेट का जिन्होंने 2022 में एग्ज़ाम दिया है और वो क्वालिफाइड हैं, GATE 2022 क्वालिफाइड स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कौन-कौन सी ब्रांच। सबसे पहले है केमिकल Engineering के छात्र यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी 20 है। Mechanical वालों के लिए भी यहाँ 20 वैकेंसी आउट की गई है। सिविल वालों के लिए 3 वैकेंसी है। इलेक्ट्रिकल वालों के लिए 6 वैकेंसी है। इंस्ट्रूमेंटेशन Engineering वालों के लिए 7 है। Metallurgical engineering 1 vacancy. Computer science and information technology 6 vacancy. और जो केमिस्ट्री से बैचलर डिग्री कर चुके हैं उनके लिए 2 वैकेंसी हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए Engineering की इन ब्रांचेज में, और केमिस्ट्री में अगर किसी के पास बैचलर डिग्री है तो वो भी आप यहाँ अप्लाई कर पाएंगे।
The initial shortlisted of candidate will be based on GATE 2022 marks for further selection process. तो GATE 2022 को ही आधार मानकर आपका सिलेक्शन होगा, आपको शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। Interested candidate can visit our website और ये वेबसाइट का लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आशा करते हैं आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, जय Bharat, वंदे मातरम।